जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel defence champion में। दोस्तों, Indian coast guard Navik DB, Navik GD and यांत्रिक वाले जितने भी स्टूडेंट्स हैं, आपका बैच है जीरो दो दो हज़ार बाईस, जिसके admit card आपके आ चुके हैं। कल की डेट में admit card है वो शाम के पाँच बजे के बाद में है, आपने लॉगिन करके आपने डाउनलोड कर लिए होंगे। तो सबसे पहले इंडियन कोस्ट गार्ड की वेबसाइट पर आने के बाद में गाइज आपको पता होना चाहिए जीरो दो दो हज़ार बाईस, इस पर आपको लॉगिन करना है, ठीक है। इस पर आप जैसे क्लिक करेंगे तो आपके पास एक नया इंटरफेस पेज है वो ओपन हो जाएगा कि आपका admit card चार दिन पहले जैसे आप लॉगिन करते हैं तो वहाँ पर एक आपको डेट दिखती है कि इस डेट को आपका admit card है, वहाँ से आप डाउनलोड कर पाएंगे। तो वहाँ पर गाइज आप शाम को पाँच बजे के बाद में है वो डाउनलोड कर पाएंगे, ठीक है। जैसे ट्वेंटी एट वाले स्टूडेंट्स हैं जिनका एग्जाम ट्वेंटी एट मार्च को है तो उनका जो admit card है गाइज वो ट्वेंटी फोर को, और जैसे ट्वेंटी नाइन को है उनका ट्वेंटी फाइव को, इसी तरीके से आगे चलता रहेगा। तो गाइज देखिए यहाँ पर इंडियन कोस्ट गार्ड का साइन इन का जो पेज है ओपन हो चुका है। यहाँ पर आपको अपना ईमेल है वो इनपुट करना है, ईमेल आईडी वही इनपुट करना है जो आपने फॉर्म फिलअप करते वक्त यूज़ किया था, ठीक है। और आपको अपनी ईमेल आईडी याद होना चाहिए क्योंकि एग्जामिनेशन के टाइम में आपको ज़रूरत होती है उसकी लॉगिन करने के लिए। और गाइज ईमेल आईडी कहीं पर भी admit card में नहीं होती है, ओके। यहाँ पर अपने ईमेल के पासवर्ड आपको नहीं डालना है। यहाँ पर आपका जो पासवर्ड आपने फॉर्म फिलअप करते वक्त जो भी आपने क्रिएट किया था कोस्ट गार्ड की वेबसाइट पे, ठीक है, कोस्ट गार्ड की वेबसाइट पे जो भी आपने क्रिएट किया था वो आपको यहाँ पर इनपुट करना है। उसके बाद में आपको यहाँ पर कैप्चा है वो सही से फिलअप करना है, ठीक है। यदि आपको पासवर्ड आप भूल गए हैं तो यहाँ से आप फॉरगेट कर सकते हैं। यहाँ पर आपको ईमेल के ऊपर एक जो है मैसेज आ जाएगा, मेल आ जाएगा, उसके माध्यम से आप रीसेट है वो कर पाएंगे। यहाँ से आप मॉक टेस्ट भी दे सकते हैं और लॉगिन यहाँ पर से कर सकते हैं, कैप्चा सही से इनपुट करना है। मैंने यहाँ पर जो ईमेल है इनपुट कर दी है, उसके बाद में पासवर्ड भी इनपुट कर दिया, यहाँ पर कैप्चा भी इनपुट कर दिया है। आपको लॉगिन वाले बटन पे है वो क्लिक कर देना है। जैसे आप लॉगिन करते हैं नया इंटरफेस आपके सामने ओपन हो जाएगा। उसके बाद में स्टेज वन नोटिफिकेशन आपको यहाँ पर दिखाई देगा। तो गाइज यहाँ पर आपको सब कुछ इन्फॉर्मेशन वगैरह है यहाँ पर दे रखी है। यहाँ पर आप अपना admit card है डाउनलोड करने का नीचे स्क्रॉल करेंगे तो ऑप्शन यहाँ पर आपको दिखाई देगा। कार्ड डिटेल्स के अंदर आना है और यहाँ पर जो नीचे आपको ब्लू कलर के अंदर ऑप्शन दिखाई दे रहा है download admit card, तो इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो आपका admit card है वो डाउनलोड हो जाएगा। मैंने पहले से admit card download कर रखा है तो डायरेक्ट आपको मैं ओपन करके दिखा देता हूँ। Provisional e admit card for stage one, यहाँ पर इन्फॉर्मेशन है, यहाँ पर आपका नेम है, चेक कर लेना सही है या गलत है, कोई भी इश्यू हो तो आप बता सकते हैं उनको। हॉल टिकट है और एप्लीकेशन रजिस्ट्रेशन नंबर है, डेट ऑफ बर्थ है, कैटेगरी है, उसके बाद में जेंडर होगा, यहाँ पर आपका फोटो है और यहाँ पर आपका फोटो जो कि सेम यहाँ पर लगने वाला है। डेट ऑफ एग्जामिनेशन आपको यहाँ पर दे रखा है ट्वेंटी एट मार्च दो हज़ार बाईस मंडे, और शिफ्ट ए हो जाएगा। रिपोर्टिंग टाइम आपका आठ बजे हो गया और क्लोजिंग टाइम आपका हो गया साढ़े आठ। यहाँ पर एग्जामिनेशन का टाइमिंग आपको दे रखा है सवा नौ बजे से लेकर साढ़े दस बजे तक आपका एग्जामिनेशन रहेगा। टाइमिंग है, स्टार्ट हो जाएगा एग्जाम इसके अंदर और ऑनलाइन एग्जामिनेशन होने वाला है। यहाँ पर आपको जो सेंटर जो आपका कहाँ पर है एग्जामिनेशन सेंटर, उसकी कंप्लीट इन्फॉर्मेशन एड्रेस यहाँ पर आपको दे रखी है, तो आप अच्छे से यहाँ पर चेक कर सकते हैं। दोस्तों डाउनलोड कीजिए प्रिक्स ऐप। प्रिक्स ऐप को डाउनलोड करने का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है और बहुत ही शानदार टेस्ट सीरीज आपको यहाँ पर मिलेगी। लॉगिन कीजिए, डिफेंस कैटेगरी को सिलेक्ट कीजिए, उसके बाद में रिकमेंडेड यहाँ पर टेस्ट सीरीज आपको दिखाई देगी, वहाँ पर आप जो भी टेस्ट सीरीज है air force, navy, coast guard, वो सिलेक्ट कीजिए। कोस्ट गार्ड का भी एग्जामिनेशन है तो कोस्ट गार्ड में जाइए और यहाँ पर सिलेक्ट कीजिए डीबी या जीडी का। यहाँ पर आपके पास सिक्स मंथ तक ये कोर्स रहने वाला है। फ्री डेमो आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं और यहाँ पर व्यू ऑल पे क्लिक कर दीजिए, टेस्ट सीरीज आपको दिखाई देंगी। और अनलॉक सीरीज पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पर अनलॉक कोर्स पे, तो यहाँ पर दो ऑप्शन आते हैं। एक तो आप डायरेक्ट पेमेंट कर सकते हैं, लेकिन आप यहाँ पर कूपन कोड अप्लाई कीजिए चैंपियन फिफ्टी, तो आपको फिफ्टी परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा। यानी थ्री फोर नाइन वाली जो टेस्ट सीरीज है मात्र और मात्र आपको मिलेगी वन सेवेंटी फाइव की, यानी आपको फिफ्टी परसेंट का डिस्काउंट यहाँ पर मिल जाएगा। ठीक है, तो कूपन कोड अप्लाई जरूर कीजिएगा और यहाँ पर आप पेमेंट कर दीजिएगा। पेमेंट करने के सारे ऑप्शन आपको यहाँ पर दिए गए हैं, यूपीआई पेमेंट जो भी जो भी आपके पास माध्यम है। तो बाद में यूजर नेम क्या रहेगा आपको पता होना चाहिए। स्टेज वन एग्जामिनेशन के लिए आपकी ईमेल आईडी रहेगी, ओके। और आपको यहाँ पर इंफॉर्मेशन दे रखा है कि आपको अपनी ईमेल आईडी है वो याद होनी चाहिए सही से, ओके। और उसके बाद में आपके पास दसवीं की मार्कशीट होनी चाहिए ओरिजिनल, और आपके पास ई admit card होना चाहिए जो कि रंगीन प्रिंट होना चाहिए। पूरा पेज आपको निकाल के नहीं लेके जाना है, फ्रंट पेज हो गया और कोविड नाइन्टीन वाला जो सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म होगा उसी की आपको रंगीन फोटोकॉपीज यहाँ पर लेकर जानी है और कोई आपको प्रॉब्लम कहीं पर भी नहीं होगा, ओके। वैसे तो फ्रंट पेज का ही आएगा और जो आपका रंगीन प्रिंट आना है। उसके बाद में आपके पास दो पासपोर्ट साइज फोटो होना चाहिए जो आपने फॉर्म अप्लाई करते वक्त यूज किया था वही सेम का सेम। और जो एससी और एसटी वाले स्टूडेंट्स हैं उनके पास कास्ट सर्टिफिकेट होना चाहिए। और इसके अलावा बात करते हैं तो टीए फॉर्म आपका फिलअप हुआ होना चाहिए और कोविड नाइन्टीन नेगेटिव जो रिपोर्ट है वो आपको सर्टिफिकेट है वो आपको फिलअप करना है। सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म है तो उसमें भी आपको कोई किसी प्रकार की मिस्टेक नहीं करनी है। और आपके पास आधार कार्ड या फिर आपने जो भी यूज़ किया है अपना पैन कार्ड हो या जो भी फोटो आईडी के रूप में, वो भी आपको साथ में लेकर जाना है। क्योंकि कोस्ट गार्ड में एक छोटी सी मिस्टेक आप यदि आपके फॉर्म में या admit card में या आप कर देते हैं तो उसकी वजह से आप एग्जामिनेशन नहीं दे पाएंगे। तो ये बहुत ही बड़ी बात है और आप ध्यान से सुनिएगा इस चीज़ को और आपको फॉलो करना है ताकि आप ऐसा ना हो जाए कि एक छोटी सी मिस्टेक की वजह से आप एग्जामिनेशन ना दे पाएँ। नेम आपका यहाँ पर है, फादर नेम, ट्रैवलिंग फ्रॉम आपने कहाँ से यात्रा स्टार्ट किया और कहाँ तक यात्रा आपने की है, hall ticket number, date of birth और इसके बाद में एग्जाम सेंटर का कोड दिया गया है। तो ये चीज़ें आपको यहाँ पर चेक कर लेनी है कि सही है या नहीं है। रिलेटेड आपको प्रॉब्लम है तो यस या नो आप अपने हिसाब से इसमें सेलेक्ट करेंगे। यदि आपका टेम्परेचर है 38 डिग्री या इससे हाई है तो आप यस करेंगे, वरना नो पे क्लिक करेंगे। ओके, मोस्टली नो पे ही क्लिक होना चाहिए, यस पे होगा तो आपको प्रॉब्लम हो सकती है। कफ आ रहा है तो आप यस या नो करेंगे। श्वास लेने में कोई प्रॉब्लम है तो यस या नो, गले से संबंधित कोई प्रॉब्लम है या फिर अदर कोई प्रॉब्लम है तो यहाँ पर यस या नो में इसमें लिखेंगे। जैसे कोरोना वायरस है तो उससे रिलेटेड कोई भी आपका इश्यू नहीं होना चाहिए, यहाँ पर सभी में नो ही करना है। और उसके बाद में आपको सिग्नेचर कर देना है और यहाँ पर अपना नेम है वो फिलअप कर देना है, डेट और प्लेस यहाँ पर आपको लिख देना है। यदि आपने अभी तक यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिएगा जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। और आप हमारी वेबसाइट पर विजिट कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम हो तो भी वहाँ पर आप अपना डाउट है वो क्लियर कर सकते हैं।